हेलो दोस्तों, इस वाले वीडियो में हम Tiger Project के संबंधित सभी जानकारी कवर करेंगे और अभी तक जितने क्वेश्चन आए हुए हैं और प्लस जितने क्वेश्चन संभावित हैं सभी का एक सूक्ष्म अवलोकन किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जो Tiger Project है वह 1973 में लॉन्च हुआ था। इसकी डेट थी 1 अप्रैल 1973। 1 अप्रैल आपको याद रखना है, फर्स्ट अप्रैल फूल बनाते हैं ना 1 अप्रैल, तो 1 अप्रैल याद रखना है। इसके संस्थापक निदेशक थे वो कैलाश सांखले थे। इन्हें tiger man of the India भी कहा जाता है। टाइगर मैन इनको कहा जाता है कैलाश सांखले को। जो पहला टाइगर रिजर्व था वह बांदीपुर टाइगर रिजर्व था। कहीं-कहीं आपको जिम कार्बेट नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व भी देखने को मिलेगा, लेकिन उसके कुछ महीने पहले ही बांदीपुर टाइगर रिजर्व बना दिया गया था। और यही कारण है कि जब अभी 2023 में जो संसद जारी हुआ है टाइगर का, उसमें जो नरेंद्र मोदी ने विजिट किया था तो सबसे पहले वो बांदीपुर टाइगर रिजर्व ही गए थे, क्योंकि वो 50वीं जो है वर्षगांठ मना रहे हैं Tiger Project की, मनाया जा रहा है। तो अगला पॉइंट क्या है, तो जो मंत्रालय है यह जो है पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय जो है इसके अंतर्गत आता है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा अड़तीस वी थ्री के अंतर्गत आता है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा अड़तीस वी थ्री। और यह जो है सी एस एस स्कीम है, अर्थात सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में क्या होता है कि कुछ परसेंटेज जो खर्चे का कुछ परसेंटेज होता है वो केंद्र बियर करता है और कुछ जो है राज्य सरकार बियर करती है। तो इस वाले में क्या है, सिक्सटी सिक्सटी रेशियो फोर्टी, यह जो है रेशियो है, यानी 60 रुपये किसी भी योजना में 60 रुपये जो है केंद्र सरकार देगा और 40 रुपये जो है राज्य सरकार देगी। लेकिन हिमालयी क्षेत्र या फिर जो गरीब राज्य हैं उनके लिए ये परसेंटेज 90 रेशियो 10 इतना होता है। तो ये हो गया centrally sponsored scheme C S S। अब देखिए हैं अगला पॉइंट क्या है। अगला पॉइंट है हमारा N T C A two thousand five, national tiger conservation authority, जो एन टी सी ए की स्थापना हुई थी 2005 में हुई थी। यह एक वैधानिक निकाय है। वैधानिक मतलब संसद के द्वारा पारित अधिनियम के द्वारा। इसके जो अध्यक्ष होते हैं वह पर्यावरण मंत्री होते हैं। यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना है। ध्यान क्या रखना है कि जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन बोर्ड है, अर्थात वन्यजीव संरक्षण जो बोर्ड है, उसके जो अध्यक्ष होते हैं वह प्रधानमंत्री होते हैं। लेकिन जो टाइगर वाला है एन टी सी ए, इसके प्रधान, इसके अध्यक्ष कौन होंगे? इसके पर्यावरण मंत्री होंगे। थोड़ा सा अंतर है। अब तक 35 टाइगर रिजर्व को एन टी सी ए द्वारा अप्रूव किया गया है, अब तक 35। अच्छा, जो टाइगर रिजर्व स्थापित करने का प्रोसेस क्या होता है कि जो राज्य सरकार होती है, राज्य सरकार जो है अपना जो अधियाचन है वो जो है एन टी सी ए को भेजती है।
एन टी सी ए उसके बाद में जांच करता है और अप्रूव करता है कि हाँ आप ये टाइगर रिजर्व स्थापित कर सकते हैं। उसके बाद में राज्य सरकार जो है टाइगर रिजर्व स्थापित करती है। अब यह जो एन टी सी ए था वह स्थापित हुआ था 2005 में और Tiger Project लॉन्च कब हुआ था? 1973 में। अब 73 से 2005 के बीच में जो टाइगर रिजर्व स्थापित हो गए उनको जो है एन टी सी ए अप्रूव थोड़ी करेगा। तो जो 2005 के बाद में जो टाइगर रिजर्व स्थापित हुए हैं उनको एन टी सी ए द्वारा अप्रूव किया गया है। तो अब तक कितने ऐसे हो गए हैं? 35। जो 17 टाइगर रिजर्व हैं वह जो है C A T S, C A T S द्वारा मान्यता प्राप्त कर चुके हैं। सी ए टी एस का जो फुल फॉर्म है वह कंजर्वेशन अश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड्स है। यह मान्यता कौन देता है? यह मान्यता देता है आपका W W F, World Wildlife Fund for Nature. और जो भारत के दो टाइगर रिजर्व हैं, दो टाइगर रिजर्व को टी क्रॉस टी पुरस्कार दिया गया है, अर्थात टाइगर की पॉपुलेशन दो गुना। यह जो पुरस्कार है यह पीलीभीत और सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को अभी तक दिया गया है, पीलीभीत और सत्यमंगलम। जो अभी 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में एक मीटिंग हुई थी, तो इसमें लक्ष्य रखा गया था कि 2022 तक टाइगर की संख्या दुगनी करना है। तो यही है टी, टी फॉर टाइगर और दुगनी करना यानी 2022 तक दोगुनी करना है। यह जो लक्ष्य है यह भारत ने पहले ही हासिल कर लिया है, 2022 के पहले ही हासिल कर लिया था। और इसमें अगला पॉइंट क्या देखते हैं, 2018 में जो टाइगर्स की संख्या था, संख्या थी वह जो है 2967 अर्थात उनतीस सौ सड़सठ थी। और एन टी सी ए द्वारा 4 साल में जो है यह जो है जनगणना कराई जाती है। तो इस हिसाब से 2018 के बाद में 2022 में जनगणना होनी थी, लेकिन 2022 की जनगणना के जो आंकड़े थे वो अब 2023 में प्रकाशित हुए हैं। अब देखते हैं तो जो जो है टाइगर की संख्या है वह यूपी में कितनी है? यूपी में है 173। यूपी में जो कुल टाइगर रिजर्व है वो जो है 4 टाइगर रिजर्व हो चुके हैं, जिसमें से एक बफर वाला भी है, अमनगढ़ वाला। इसको अभी देख लेंगे हम लोग। प्रारंभ में 9 टाइगर रिजर्व थे, जब जो है 1973 में Tiger Project लॉन्च हुआ था तब जो है 9 टाइगर रिजर्व थे। पहला टाइगर रिजर्व ये तो हम लोग देख चुके हैं, बांदीपुर टाइगर रिजर्व था, और अब जो है 53 हो गए हैं। तिरपनवा जो टाइगर रिजर्व है यह रानीपुर टाइगर रिजर्व है, यह चित्रकूट में है। अभी चौवनवा टाइगर जो रिजर्व है वो तमोर पिंगल को बनाने की अभी जो है उसने नोटिफिकेशन भेजा है, लेकिन अभी तक जो है वो बनाया है, उसको अप्रूव नहीं किया गया है एन टी सी ए द्वारा। तमोर पिंगल हो सकता है चौवनवा बन जाए। तो सबसे ज़्यादा ज़्यादा टाइगर कहाँ है? सबसे ज़्यादा टाइगर हैं मध्य प्रदेश में, 526 हैं, इसीलिए इसे टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है? मध्य प्रदेश।
जो टाइगर की गणना, जो जनगणना होती है, इसमें जो है पगमार्क टेक्नोलॉजी और जीआईएस टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। पगमार्क का टेक्नोलॉजी का मतलब ये है कि जो उनके जो फुटप्रिंट होते हैं, पग यानी पैर, मार्क मतलब उनके मार्ग, तो जो फुटप्रिंट होते हैं उनके आधार पर जो है इनकी गणना की जाती है एक, और दूसरा जी आई और दूसरा है उपग्रह आधारित गणना की जाती है, उपग्रह जीआईएस टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। दोनों के द्वारा इसकी गणना की जाती है, फिर मैचिंग करा के इसके आंकड़े जारी किए जाते हैं। NTCA tiger conservation foundation guideline 2007 में जारी हुई थी। अब देखिए एनटीसी ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि एनटीसीए ने Tiger Conservation के लिए गाइडलाइन कब जारी की थी, तो 2007 में जारी की थी। जो लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व है आपका, यह जो है नागार्जुन सागर श्रीशैलम है। इसका जो 10 प्रतिशत नब्बे प्रतिशत हिस्सा तो आंध्र प्रदेश में है, 10 प्रतिशत हिस्सा इसका तेलंगाना में पड़ता है और इसी 10 प्रतिशत हिस्से को अमराबाद टाइगर रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है। अब स्मॉलेस्ट टाइगर रिजर्व क्या है, यहाँ पर देखिए थोड़ी कंफ्यूजन है। कई जगह अगर जो आप ऐसे ही सर्च कर लेंगे गूगल पर तो कुछ कोचिंग वालों ने डाल के रखा है कि बोर टाइगर रिजर्व जो है यह सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है, लेकिन जो नेशनल Tiger Conservation अथॉरिटी है इसकी वेबसाइट पर आप जाके देखेंगे तो जो एरिया है टाइगर रिजर्व का वो तीन जगह विभाजित किया गया है, एक तो कोर एरिया, एक बफर एरिया, एक टोटल एरिया। तो जो ना तो कोर एरिया में बोर का नाम है, ना तो जो है टोटल एरिया में नाम है। और बफर का हम लोग कैलकुलेट नहीं करते क्योंकि या तो कोर पूछेगा या तो टोटल एरिया में पूछेगा। तो जो सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है, अगर जो कोर एरिया की बात की जाए तो जो है ओरंग, तो जो है ओरंग है। कौन सा है? ओरंग। ओरंग कहाँ है? असम में। इसका जो कोर एरिया है वो 79 किलोमीटर स्क्वायर है। और वहीं अगर जो टोटल एरिया में अगर जो पूछा जाए तो टोटल एरिया में नामेरी आ जाता है। नामेरी का जो एरिया है वो चार सौ चार सौ चौंसठ जो है किमी स्क्वायर है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ओरंग लिखा है क्योंकि अगर जो कोर एरिया की बात आए तो जो है ओरंग हो जाएगा। इसका 79 है, 79। और जो बोर है, बोर का जो है 138 है, बोर का जो है 138 है, 138 है कोर एरिया में। और जो टोटल एरिया है फिर उससे और ज़्यादा हो जाता है। तो अगला पॉइंट क्या है, एम स्ट्रिप योजना। जो एम स्ट्रिप जो है 2010 में लॉन्च किया गया था। यह जो है एक सॉफ्टवेयर आधारित, एम स्ट्रिप जो है एक सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर आधारित मॉनिटरिंग सिस्टम है। इसमें जो है जो टाइगर्स हैं इनकी जो है मॉनिटरिंग की जाती है और साथ में देखा जाता है इनकी पोचिंग या फिर इलीगल किलिंग ना होने पाए, यानी इनका शिकार ना होने पाए। वैश्विक टाइगर फोरम 1973 में स्थापित किया गया था। वैश्विक टाइगर फोरम उन्नीस सौ, माफ करिए, उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था वैश्विक टाइगर फोरम। जो बांदीपुर टाइगर रिजर्व है, यही first tiger reserve, Bandipur tiger reserve है, इसमें ड्रोन का प्रयोग हुआ है। अभी तक ड्रोन का प्रयोग किस टाइगर रिजर्व ने किया है? Bandipur tiger reserve. Namdapha tiger reserve जो है माफ़ करिए, यहाँ पर विष्णु हो गया, यहाँ पर उष्ण होगा। तो जो नामदफा टाइगर रिजर्व है यहाँ पर जो है उष्ण, उपोष्ण, शीतोष्ण से लेकर लेकर आर्कटिक, ये पूरी टाइपिंग यहाँ पर गलत हो गई है। तो ये ऐसे जान लीजिए आप लोग कि जो भारत में एक इकलौता ऐसा टाइगर रिजर्व है जहाँ पर उष्ण, उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तीनों प्रकार, चारों प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो सबसे ज़्यादा डाइवर्स जो टाइगर रिजर्व है यह नामदफा है। यह कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। जो पेंच टाइगर रिजर्व, जैसे कि बताया था ना कि जो नागार्जुन सागर श्रीशैलम था, इसका नब्बे प्रतिशत हिस्सा आंध्र प्रदेश में और दस प्रतिशत तेलंगाना के अमराबाद में है। उसी तरह जो पेंच टाइगर रिजर्व है यह भी दो राज्यों में है, इसका नब्बे प्रतिशत हिस्सा मध्य प्रदेश में और दस प्रतिशत हिस्सा महाराष्ट्र में है। अब हम लोग आते हैं लेटेस्ट वाले पर। लेटेस्ट वाले यानी Tiger Census 2023 के बारे में। यह जो है पांचवी रिपोर्ट थी। जो पहली रिपोर्ट कब आई थी? 2006 में, जब नेशनल Tiger Conservation अथॉरिटी की स्थापना हुई थी। तो सबसे मेन पॉइंट देखिए, यह अभी फुल रिपोर्ट नहीं जारी हुई है, केवल कुछ सारांश इसके जारी हुए हैं। तो जो टाइगर की संख्या है वह जो है इकतीस सड़सठ हो गई है। पिछले पहले कितनी थी? पहले थी उनतीस सड़सठ, यानी कितनी बढ़ गई? दो सौ बढ़ गई। अब देखते हैं जो पीएम मोदी थे उन्होंने जो है बांदीपुर टाइगर रिजर्व और मुदुमलाई टाइगर रिजर्व का दौरा किया था। जो बांदीपुर टाइगर रिजर्व और मुदुमलाई टाइगर रिजर्व हैं ये जो है आपस में जो है लगभग सटे हुए हैं। पच्चीस वर्षों में बाघ संरक्षण के लिए दृष्टिकोण प्रस्तुत करने वाली एक पुस्तिका अमृत काल का टाइगर विजन भी जारी किया गया है। कौन सी पुस्तिका? पुस्तिका नाम, पुस्तिका का नाम क्या है? अमृत काल टाइगर विजन। और कितने साल का जो है विजन है? पच्चीस साल का। दो पॉइंट, बुक का नाम और कितने समय है? पच्चीस साल। अब जो टाइगर की संख्या है इसमें पिछले चार साल में, पिछले चार साल में सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट की इन ग्रोथ हुई है, six point seven percent. International big cat alliance की जो है स्थापना की बात की गई है। इसमें जो है सेवन बिग कैट्स सम्मिलित होंगे। सेवन बिग कैट्स कौन कौन से हैं? बाघ, शेर, तेंदुआ, ये हिम तेंदुआ और जगुआर, चीता, प्यूमा। इसमें से जगुआर और प्यूमा छोड़ के बाकी जो है पांच जो बिग कैट है वो जो है भारत में पाई जाती हैं। और भारत इकलौता ऐसा देश है जहाँ पर ये पांच बिग कैट पाई जाती हैं। इसमें जो है संतानवे देश जो है अभी तक स्पॉट किए गए हैं कि सत्तानवे देशों में ये बिग कैट हैं, लेकिन आ, बाकी अन्य देशों के लिए भी इसके जो सदस्यता के के लिए जो प्रावधान है वो खुले रखे गए हैं। कोई भी आके इसका सदस्य बन सकता है। जैसे कि मतलब मान लीजिए कहीं अगर जो बिग कैट नहीं पाई जा रही है तो आ, कहीं दूसरे देशों से वो जो है अपने यहाँ स्थापित भी कर सकता है। तो अगर जो ऐसा करता है तो वो इस जो अलायंस है इसमें शामिल हो जाएगा।
अब भारत ने भारत ने इसमें कितना पैसा दिया है? भारत जो है, भारत ने ये कहा है कि अगले पाँच सालों में सौ मिलियन डॉलर का फंड दिया जाएगा। यानी भारत कितना देगा? पाँच सालों में सौ मिलियन डॉलर का फंड। अब जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका देख लेते हैं। जो शिवालिक हिल्स और गंगेटिक प्लेन है, इसमें जो है जो टाइगर्स की संख्या हो गई है वह है आठ आठ सौ चार। सबसे ज़्यादा जो इंक्रीमेंट हुआ है ये इस एरिया में हुआ है, शिवालिक हिमा शिवालिक हिल और गंगेटिक प्लेन में। इसके बाद में आता है सेंट्रल इंडिया और ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट। जो वेस्टर्न घाट है यहाँ पर जो है टाइगर की संख्या देखिए कम हुई है। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट, बस दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपको पढ़ना है, शिवालिक हिल्स और गंगेटिक हिल्स, और दूसरा आ, ये है वेस्टर्न घाट में जो है इसकी संख्या घटी है। अच्छा, एक चीज़ ये भी है कि जो टाइगर रिजर्व हैं, इसी टाइगर रिजर्व में ही केवल टाइगर नहीं पाए जाते हैं, टाइगर रिजर्व कुछ टाइगर रिजर्व के बाहर भी पाए जाते हैं। जो भारत का आंकड़ा है उसके हिसाब से जो सत्तर परसेंट तक टाइगर जो टाइगर हैं वह जो है टाइगर रिजर्व में है, तीस परसेंट इसके बाहर हैं। अब देख लेते हैं हम लोग कि कौन सा टाइगर रिजर्व कहाँ है। वैसे ये लिस्ट आप कहीं से भी देख सकते हैं, लेकिन एक शॉर्ट व्यू के लिए मैंने इसमें डाल दिया है। तो राज्य देखते हैं, राज्य असम। असम में कौन कौन से हैं? मानस नामेरी, मानस नामेरी, काजीरंगा और ओरंग। अगला है अरुणाचल प्रदेश, नामदफा, पाकुई, पाकुई या पक्के और कामलांग। आंध्र प्रदेश में नागार्जुन सागर, श्रीशैलम। बिहार में है वाल्मीकि। छत्तीसगढ़ में है इंद्रावती, अचानकमार, उदंती, सीता नदी। झारखंड में है पलामू। मिजोरम में है डंपा। राजस्थान में है रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल्स, रामगढ़, विषधारी अभ्यारण्य। अगला है कर्नाटक में है, कर्नाटक में है बांदीपुर, भद्रा, नागरहोल, डांडेली, अंसी, बिलगिरी, रंगनाथ मंदिर। केरल है पेरियार, पराम्बिकुलम। जो बिलगिरी रंगनाथ मंदिर है ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि बाकी जो है थोड़ा नाम भी आसान है और नेशनल पार्क भी है। बिलगिरी रंगनाथ मंदिर थोड़ा कठिन पड़ जाता है। तो पेरियार और पराम्बिकुलम। मध्य प्रदेश में है कान्हा पेंच, मध्य प्रदेश यानी टाइगर स्टेट, कान्हा पेंच, बांधवगढ़, पन्ना, सतपुड़ा, संजय दूरी। महाराष्ट्र में है मेलघाट, पेंच, तडोबा, अंधेरी, सह्याद्री, नवेगांव, नागजीरा, बोर। उत्तर प्रदेश में है दुधवा, पीलीभीत। अमनगढ़, रानीपुर टाइगर रिजर्व। उसके बाद में आता है उत्तराखंड। उत्तराखंड में है जिम कार्बेट, राजाजी। पश्चिम बंगाल में है सुंदरबन, बुक्सा। तेलंगाना में है कंवल। उड़ीसा में है सिमलीपाल, सतकोशिया। तमिलनाडु में है कलक्कड़, मुंडनथुरई, अन्नामलाई, मुदुमलाई, सत्यमंगलम। मुदुमलाई में प्रधानमंत्री जी गए थे। मुदुमलाई, एक बांदीपुर, एक मुदुमलाई। तो ये 53 टाइगर रिजर्व की लिस्ट है। बाकी सारे कम, कंप्लीट पॉइंट है जो कि इसमें आ सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you.